स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से। दक्षिण लोहनक ग्लेशियर निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? A Uttarakhand, B Sikkim, C Ladakh, D Himachal Pradesh. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी सिक्किम। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सिक्किम के उत्तर पश्चिम में सत्रह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित एक हिमनद झील दक्षिण लोहनकर झील का निरंतर वर्षा के परिणाम स्वरूप टूट गई है। सिक्किम में हाल ही में एक ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड की घटना हुई थी, जिसमें लगातार बारिश के परिणाम स्वरूप दक्षिण लोहनक झील टूट गई। अतः विकल्प बी सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न से। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वर्ष 1881 से 2011 तक जनगणना बिना चूक के आयोजित की गई। दो, जून 2024 तक 233 देशों में से भारत उन 44 देशों में से एक था जिन्होंने इस दशक में जनगणना नहीं की थी। तीन, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम आदि जैसे कई सार्वजनिक योजनाएं जनगणना पर निर्भर हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। वर्ष 1881 से 2011 तक जनगणना बिना चूक के आयोजित की गई, अतः कथन एक सही है। जून 2024 तक 233 देशों में से भारत उन 44 देशों में से एक था जिन्होंने इस दशक में जनगणना नहीं की थी, अतः कथन दो सही है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम आदि जैसी कई सार्वजनिक योजनाएं जनगणना पर निर्भर हैं, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, टाइफून के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक तरह का तूफान है। दो, इन सभी प्रकार के तूफानों का वैज्ञानिक नाम उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में एक शक्तिशाली टाइफून दक्षिणी जापान की ओर तेजी से बढ़ रहा है। बता दें कि इस टाइफून का नाम शानशान रखा गया है। इस कारण मौसम एजेंसियों ने दक्षिण पश्चिमी द्वीपों में भारी बारिश और तेज हवाओं की चेतावनी जारी की है। चलिए अब जानते हैं टाइफून के बारे में। टाइफून एक तरह का तूफान है, अतः कथन एक सही है। इसकी उत्पत्ति के स्थान पर इसे हरिकेन, टाइफून या चक्रवात कह सकते हैं। इन सभी प्रकार के तूफानों का वैज्ञानिक नाम उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, अतः कथन दो सही है। चीन सागर और प्रशांत महासागर में इसे टाइफून के नाम से जाना जाता है।
वेस्ट इंडियन आइलैंड, कैरेबियन सागर, अटलांटिक महासागर में इसे हरिकेन के नाम से जाना जाता है। पश्चिमी अफ्रीका का गिनी क्षेत्र, दक्षिण यूएसए में इसे टॉर्नेडो के नाम से जाना जाता है। उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में इसे विली विलीज के नाम से जाना जाता है तथा हिंद महासागर क्षेत्र में इसे उष्णकटिबंधीय चक्रवात के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, महानंदा नदी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका उद्गम पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग पहाड़ियों से होता है और यह असम, बिहार तथा बांग्लादेश से होकर प्रवाहित होती है। दो, यह गंगा नदी की वितरिका है। तीन, गंगा नदी की डॉल्फिन महानंदा नदी में भी मिलती है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। महानंदा नदी, इसका उद्गम पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग पहाड़ियों से होता है और यह पश्चिम बंगाल, बिहार और बांग्लादेश से होकर बहती है। अतः कथन एक सही नहीं है। यह गंगा नदी की एक सहायक नदी है, अतः कथन दो सही नहीं है। गंगा नदी के डॉल्फिन महानंदा नदी में भी मिलती है, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, राज्यसभा के मनोनीत सदस्यों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा कला, साहित्य, विज्ञान और सामाजिक सेवा के क्षेत्र में मनोनीत किया जाता है। भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को राज्यसभा में सीटों के आवंटन से संबंधित है। उपर्युक्त में कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में राज्यसभा उपचुनावों में भाजपा के नौ सदस्य और एनडीए सहयोगी दलों के दो तथा कांग्रेस के अभिषेक मनु सिंघवी निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। चलिए अब जानते हैं राज्यसभा के बारे में। संविधान के अनुच्छेद 80 में राज्यसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 250 निर्धारित की गई है। इनमें से 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं और 238 सदस्य राज्यों तथा दो संघ शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि होते हैं। राज्यसभा के मनोनीत सदस्यों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा कला, साहित्य, विज्ञान और सामाजिक सेवा के क्षेत्र में मनोनीत किया जाता है। अतः कथन एक सही है। बता दें कि भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को राज्यसभा में सीटों के आवंटन से संबंधित है। अतः कथन दो सही है। भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। राज्यसभा को संसद का स्थायी सदन कहा जाता है क्योंकि यह कभी पूर्णतः भंग नहीं होती है। अगला प्रश्न है, Horseshoe Crab से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वे ज़िफोसुरा गण के एकमात्र जीवित प्रजाति हैं। दो, टैचिप्लस गिगास ओडिशा और पश्चिम बंगाल में पाया जाता है तथा कार्सिनोस्कॉर्पियस रोटेंडिगाडा आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। तीन, उनका रक्त चमकीला नीला होता है और इसमें प्रतिरक्षा कोशिकाएं होती है जो विषैले बैक्टीरिया के प्रति संवेदनशील होती हैं।
उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Horseshoe Crab लिमुलिडे कुल के समुद्री और लवणीय जल के ऑर्थोपॉड हैं तथा जिफोसुरा गढ़ के एकमात्र जीवित प्रजाति हैं, अतः कथन एक सही है। प्रजातियां और स्थान। Horseshoe Crab की चार प्रजातियां मौजूद हैं। भारत में Horseshoe Crab की दो प्रजातियां पाई जाती हैं, टैचुप्लस गिगास ओडिशा व पश्चिम बंगाल में पाई जाती हैं और कार्सिनोस्कॉर्पियस रोटुंडेगाडा पश्चिम बंगाल के सुंदरबन मैंग्रोव में पाई जाती है। अतः कथन दो सही नहीं है। Horseshoe Crab का रक्त चमकीला नीला होता है और इसमें प्रतिरक्षा कोशिकाएं होती हैं जो विषैले बैक्टीरिया के प्रति संवेदनशील होती है। अतः कथन तीन सही है। ये कोशिकाएं आक्रमणकारी बैक्टीरिया के चारों ओर जम जाती हैं तथा Horseshoe Crab के शरीर की रक्षा करती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विशिष्टताओं पर विचार कीजिए। एक, यह भूमध्य सागर का सबसे बड़ा द्वीप है। दो, यह इटली के एक स्वायत्त क्षेत्र का हिस्सा है। तीन, इसकी राजधानी पलेर्मो है। निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप उपरोक्त विशेषताओं के अनुरूप है? A Sardinia, B Corsica, C Sicily, D Crete. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी Sicily. चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Sicily भूमध्य सागर में सबसे बड़ा द्वीप है जो दक्षिणी इतालवी प्रायद्वीप पर स्थित है। यह इगादी, लिपारी, पेलागी और पेंटेलेरिया द्वीपों के साथ इटली के एक स्वायत्त क्षेत्र का हिस्सा है। Sicily की राजधानी पलेर्मो है जो द्वीप का सबसे बड़ा शहर भी है। अतः विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, रूस और भारत ने बांग्लादेश में रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र पर बढ़ते सहयोग को विकसित किया है। दो, श्रीलंकाई कैबिनेट ने घोषणा की है कि वह मट्टाला राजपक्षे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का प्रबंधन तीस वर्षों के लिए भारत रूस संयुक्त उद्यम को सौंप देगा। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। रूस और भारत ने बांग्लादेश में रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र पर बढ़ते सहयोग को विकसित किया है। अतः कथन एक सही है। वर्ष 2018 की त्रिपक्षीय समझौते के तहत रूस वित्त पोषण और मुख्य निर्माण की आपूर्ति करता है, जबकि भारतीय विशेषज्ञों व फर्मों को साइट पर कार्य करने के लिए उप अनुबंधित किया जाता है तथा संयंत्र का निर्माण वर्ष 2024 में पूरा होने की उम्मीद है। जुलाई 2024 में श्रीलंकाई कैबिनेट ने घोषणा की। जुलाई 2024 में श्रीलंकाई कैबिनेट ने घोषणा की कि वह मट्टाला राजपक्षे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का प्रबंधन 30 वर्षों के लिए भारत रूस संयुक्त उद्यम को सौंप देगा। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ग्रेट निकोबार द्वीप भारत का सबसे दक्षिणी छोर है और अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का एक हिस्सा है जिसमें 600 से अधिक द्वीप शामिल हैं। दो, ग्रेट निकोबार की निकोबारी जनजातियां मुख्य रूप से शिकारी संग्राहक है और अनुसूचित जनजातियों की सूची में विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह के रूप में वर्गीकृत हैं।
तीन, शोम्पेन जनजाति खेती और मछली पकड़ने का काम करती हैं तथा इसके दो समूह हैं, ग्रेट शोम्पेन जनजाति एवं लिटिल शोम्पेन जनजाति। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। ग्रेट निकोबार द्वीप भारत का सबसे दक्षिणी छोर है तथा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का एक हिस्सा है, जिसमें 600 से अधिक द्वीप शामिल हैं। अतः कथन एक सही है। ग्रेट निकोबार की शोम्पेन जनजाति मुख्य रूप से शिकारी संग्राहक है और अनुसूचित जनजातियों की सूची में विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह के रूप में वर्गीकृत है। अतः कथन दो सही नहीं है। निकोबारी जनजातियां खेती और मछली पकड़ने का काम करती हैं तथा उनके दो समूह हैं, ग्रेट निकोबारी और लिटिल निकोबारी। वे निकोबारी भाषा शोम्पेन की अपनी अलग भाषा है कि अलग अलग बोलियों का उपयोग करते हैं। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत में लगभग सैंतालीस प्रतिशत सावधि जमा अब वरिष्ठ नागरिकों के पास है। दो, सावधि जमा की ब्याज दर और मूलधन बदलती बाजार स्थितियों के साथ उतार चढ़ाव नहीं करते हैं। तीन, एफडी और डेट फंड के बीच मुख्य अंतर यह है कि एफडी पर ब्याज आय पर रिडेम्पशन के समय कर लगाया जाता है, जबकि डेट फंड से प्राप्त लाभ पर उपार्जन के आधार पर कर लगाया जाता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत में लगभग सैंतालीस प्रतिशत सावधि जमा अब वरिष्ठ नागरिकों के पास है। अतः कथन एक सही है। सावधि जमा की ब्याज दर और मूलधन बदलती बाजार स्थितियों के साथ उतार चढ़ाव नहीं करते हैं। अतः कथन दो सही है। एफडी और डेट फंड के बीच एक मुख्य अंतर यह है कि डेट फंड से प्राप्त लाभ पर रिडेम्पशन पर कर लगाया जाता है, जबकि एफडी पर ब्याज आय पर उपार्जन आधार पर कर लगाया जाता है। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, एमपॉक्स प्रकोप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वर्तमान प्रकोप मुख्य रूप से यौन संचारित है, जबकि वर्ष 2022 का प्रकोप यौन और गैर यौन संपर्क दोनों के माध्यम से फैलता था। दो, ऐसा माना जाता है कि J Y N N E O S चेचक या एमपॉक्स का टीका जोखिम वाले लोगों को एमपॉक्स से बचाने में सक्षम है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। एमपॉक्स या मंकी पॉक्स एक जूनोटिक वायरस है जिसे हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया गया है। वर्ष 2022 एमपॉक्स का प्रकोप मुख्य रूप से यौन संचारित था। वर्तमान प्रकोप यौन और गैर यौन संपर्क दोनों के माध्यम से फैल गया। अतः कथन एक सही नहीं है। माना जाता है कि J Y N N E O S एक चेचक या एमपॉक्स वैक्सीन एमपॉक्स से जोखिम वाले लोगों को बचाने में सक्षम है, जो निकट संपर्क से फैलता है। अतः कथन दो सही है।
तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। सेंडोगपू घाटी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह घाटी तिब्बती पठार में भारत की सीमा के पास स्थित है। दो, वर्ष 2017 से अब तक इस घाटी में 700 मिलियन क्यूबिक मीटर से अधिक मलबा जमा हो चुका है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।